दोस्तो इस वीडियो के अंदर मैं आपसे बात करने वाला हूँ आईशमान कार्ड एप्लिकेशन के एक ऐसी प्रॉब्लम्स के बारे में जो की काफी परसन को यहाँ पर फेस करनी पड़ रही है प्रॉब्लम यह है जैसे के यह आईशमान कार्ड की जो एप्लिकेशन होती है जैसे हम इसको ओपन कर रहे हैं तो ओपन होने के बाद में यहाँ पर हमारे सामने यह वाला इंटरफेस आ जाता है यहाँ पर यहाँ से आगे नहीं बढ़ पा रहा है हम इसके अंदर login नहीं कर पा रहे हैं तो यह जो मैं आपको बता रहा हूँ यह आईश्मान काड की application की problems के बारे में बता रहा हूँ काफी लोगों के message मुझे आ रहे हैं जो कि कह रहे हैं कि हम आईश्मान काड की application जो है उसके अंदर login नहीं कर पा रहे हैं तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि यह जो problem आपको आ रही है वो क्यों आ रही है और इसको किस तरीके से fix करना है कैसे यह solve होगा सब कुछ अगर आप जाना चाते हो इसको fix करना चाते हो तो वीडियो में आप तुको end तक बने रहना है वीडियो को skip नहीं करना है वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जाने जीए मेरे नामी शाहिद और आप देख रहे हैं शाहिदेस यूटूब चैनल चैनल पर नहीं हो तो वाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ओल पर प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी वीडियो के अपडेट आपको मिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर जो यह इंटरफेस आपके सामने आ रहा है इसका मतलब है कि उपर से साइट में प्रॉब्लम चल रही है जो कि यहाँ पर सर्वर डाउन समझ लीजिए तो यह जो प्रॉब्लम है यह बहुत जल्द इसको फिक्स कर दिया पा रहा है एप्लिकेशन में तो होई नहीं पा रहा है लेकिन ब्राउजर पर जाकर करके जब हम साइट को ओपन करते हैं तो वहां से भी लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं हम आई उश्मान कार्ड की वेब साइट के अंदर तो यह उपर से प्रॉब्लम है बहुत जल्द इसको सॉल्व किया जाएगा आपको बस जो है थोड़ा सा वेट करना है और बाकी इस पर जो अपडेट आएगी हम आपको वीडियो बना करके बता देंगे आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगए आपको पसंद नहीं तो इसको लाइक करें शेयर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूलने तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में